Hello students, welcome to MENIIT. आपका JEE Main का जो है रिजल्ट आ चुका है। सभी बच्चों ने अपना स्कोर कार्ड देख लिया होगा और रैंक भी देख ली होगी। अब आप सब लोगों के मन में एक उत्सुकता होगी कि क्या सर 50,000 रैंक के बाद भी मुझे अच्छा कॉलेज मिल सकता है? क्या 50,000 रैंक के बाद भी कोई एक अच्छी ब्रांच मिल सकती है? आज की वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपकी इच्छा है कंप्यूटर साइंस ब्रांच लेने की तो आप कौन-कौन से कॉलेज को टारगेट कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाला है। कुछ अच्छी एनआईटीज और गवर्नमेंट फंडेड इंस्टीट्यूट्स को हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है और इस वीडियो में आपके लिए हम लेकर आए हैं।
बिल्कुल। सो, अगर आपकी रैंक 50,000 प्लस है तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, क्योंकि जितना भी डेटा हम यहाँ पर शेयर करने वाले हैं that will be very authentic और इसके बेसिस पर आपको बढ़िया कॉलेज मिल सकता है। तो सबसे पहले सर बात करते हैं एनआईटी से। तो एनआईटी में जो सबसे पहला एनआईटी है that is your NIT Meghalaya. अगर इसमें आप होम स्टेट की क्लोजिंग रैंक देखोगे तो लगभग 48,000 रैंक पर क्लोजिंग हुई थी और अदर स्टेट की अगर हम बात करें तो 19,175 पर क्लोजिंग हुई थी। S C S T W S का भी डाटा यहाँ पर शेयर कर दिया गया है, तो इसको भी आप यहाँ पर बढ़िया तरीके से देख सकते हैं।
अम, एनआईटी मेघालय के बाद मैम जो नेक्स्ट है हमारी अगरतला। एनआईटी अगरतला के बारे में बच्चों बात कर लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो होम स्टेट के अंदर ओपन कैटेगरी में 55,000 रैंक जो है इसके ऊपर भी आपको कंप्यूटर साइंस ब्रांच बच्चों यहाँ पर मिल जाएगा।
Yes.
Then अगर आप अदर स्टेट के हैं तो 20,000 रैंक पे जो है आपको यहाँ पर कंप्यूटर साइंस मिल जाता है। बाकी कैटेगरी वाइज भी आप देख सकते हैं, एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए जरूर ये रहेगा।
Next is the NIT Sikkim. अगर आप एनआईटी सिक्किम, सिक्किम की क्लोजिंग रैंक देखोगे तो 1,62,246 के आसपास ओपन रैंक इसकी गई थी। इसी के साथ साथ अगर अदर स्टेट की बात करें तो 24,000 के आसपास यहां पर आपको रैंक देखने को मिलने वाली है। So this is also one of the good option NIT Sikkim.
Ma'am Sikkim में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बच्चों को यहाँ बता देते हैं, इसे देख के कभी कभार ऐसा लगता है कि 1,62,000 बहुत पीछे है, तो ये क्या एनआईटी अच्छा होगा, क्या हमें लेना चाहिए?
हाँ,
आप जरूर यहाँ पे देखिए अदर स्टेट कोटे के अंदर 24,000 वाला आपके साथ आके पढ़ रहा है, तो इसे बच्चे सेलेक्ट कर रहे हैं अदर स्टेट से, तो yes definitely it's a very good option for you guys.
Yes. Next is the NIT Manipur.
Ma'am Manipur के अंदर जो है हमने यहाँ पर देखा 3 लाख जो है यहाँ पर इस रैंक तक 3,02,425 एग्जैक्ट डेटा ये हाँ। आपको यहाँ पर जो है होम स्टेट के अंदर मिल जाता है। तो कुछ बच्चों की मैम इच्छा होती है कि हमें तो कंप्यूटर साइंस ही करना है, चाहे कैसा भी कॉलेज मिले कुछ भी मिले, बट कैसा भी नहीं है बच्चों, एनआईटी टैग लगा हुआ है, ठीक है, तो आपको यहाँ मिल रहा है डेफिनेटली डेफिनेटली।
Yes. NIT प्लस कंप्यूटर साइंस दोनों चीजें साथ में हो रही हैं और आज के टाइम पर कंप्यूटर साइंस लाइक बहुत ही अच्छा कर रहा है। सबसे ज्यादा जॉब्स भी अगर आप देखोगे तो आपको कंप्यूटर साइंस में ही देखने को मिलेंगी।
मैम अदर स्टेट में यहाँ पर 29,000 जा रहा है, ठीक है, तो अगेन सेम, uh, लॉजिक से आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि जो दूसरे स्टेट के बच्चे हैं वो इस चीज को प्रेफर कर रहे हैं because they know कि कितना जो है यहाँ पर कंप्यूटर साइंस लेने से बेनिफिट होता है।
यस।
अगली एनआईटी देखते हैं मैम।
एनआईटी मिजोरम है अगली एनआईटी। यहां पर अगर आप क्लोजिंग रैंक होम स्टेट की देखोगे तो 4 लाख के आसपास आपको यहां पर देखने को मिलेगी, 4,44,859। और अगर अदर स्टेट की हम लोग यहां पर डिस्कशन करें तो 31,000 अप्रोक्सीमेटली अदर स्टेट की रैंक गई थी। और ये पूरा 2023 का डेटा आपके सामने है, including SC, ST and तो यहाँ पर आप सारा डेटा ऑब्जर्व कर सकते हो।
नेक्स्ट NIT में जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये गवर्नमेंट फंडेड इंस्टीट्यूट है।
Yes.
आपके मन में एक चीज़ होगी कि सर आपने यहाँ वीडियो में लिख रखा है काउंसलिंग डेटा 2023, तो क्या ये 24 के लिए अप्लाई होगा या नहीं होगा? डेफिनेटली आप इसे एक बिल्कुल सेफ रैंक अपनी मान सकते हैं। रीजन, जैसे जैसे आप आगे जो है 24, 25, 26 जाते जाएंगे, नई नई ब्रांचेस जो है NITs, IITs और जितनी भी जो है सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटीज, ये अपनी ओपन करती जाएंगी। जैसे न्यू ब्रांचेस आएंगी तो ये जो ब्रांचेस की जो रैंक है धीरे धीरे थोड़ी पीछे ही खिसकेगी। तो यस, डेफिनेटली इस रैंक पे आपको जो है यहाँ पर ब्रांच मिल जाएगी
एंड सर NIT के बाद अगर हम गवर्नमेंट फंडेड कॉलेजेस की बात करें तो इसमें तो बहुत लंबी लिस्ट है, मतलब आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं अगर आपकी रैंक 50,000 प्लस है, including computer science department. Other department choose करोगे तो और आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे।
डेफिनेटली। तो देखो, जब भी आप कोई जगह सेलेक्ट कर रहे होते हैं ना, कोई भी कॉलेज, आपको स्ट्रेटेजिकली उसकी लोकेशन भी समझनी पड़ती है।
Yes yes
हरिद्वार जो है ये दिल्ली के बहुत क्लोज हो जाता है, एक इंडस्ट्रियल बेल्ट के अंदर जो है ये जगह आ रही है, तो डेफिनेटली अगर आप इसे ऑप्ट करोगे तो आपको फायदा ही है। 66,000 जो है यहाँ पर इस रैंक पे भी आपको यहाँ पर कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाती है बच्चों।
yes next is the Institute of Technology Guru Ghasidas Vishwavidyalaya. ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है बिलासपुर में। इसकी अगर आप क्लोजिंग रैंक देखोगे तो 58,000 पर यहां पर क्लोजिंग हुई थी 2023 में for the computer science department. Next sir बात करते हैं
हाँ, ये जो है Saint Longowal Institute of Engineering and Technology, ये जो है पंजाब में है बच्चों।
technology. Yes
पंजाब अगेन जो है एक ऐसा रीजन है जहां पर बहुत अपॉर्चुनिटीज आपको फ्यूचर में मिलेंगी। 54,000 जो है यहाँ पर 54,514 जो है रैंक गई थी क्लोज जो है क्लोजिंग रैंक यहाँ पर। तो definitely again it's a very good option for you guys.
yes next is the Mizoram University Aizawl. ये भी एक अच्छा ऑप्शन आप लोगों के लिए रहने वाला है। अगर आप इसकी क्लोजिंग रैंक देखोगे तो लगभग 67,000 हम मान सकते हैं, क्योंकि 66 66,981 क्लोजिंग रैंक गई है। और S C S T E W S का डेटा भी आप यहां पर देख सकते हो। So this is also one of the good option for the computer science department. Next is the
हाँ, स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग तेजपुर, नपम तेजपुर जो है यहाँ पर अगर आप देखोगे अगेन जैसा हमने बोला 50,000 के ऊपर जो है आपको क्या अपॉर्चुनिटीज हम आपको बता रहे हैं, 54,313 इस रैंक पे जो है आपको यहाँ पर कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है बच्चों।
yes मिल जाएगी। Yes next is the Shri Mata Vaishno Devi University, Jammu and Kashmir में ये यूनिवर्सिटी सिचुएटेड है। अगर आप इसकी क्लोजिंग रैंक देखोगे तो पैंसठ हजार के आसपास क्लोजिंग रैंक 2023 में गई थी for the computer science department. So this is also a good option.
Correct. तो ये ज्योग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से भी जो है दिल्ली के विसिनिटी में, मैं दिल्ली जो है बार बार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि ये जो है हमें मालूम है इंडिया की कैपिटल है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज दिल्ली बॉम्बे ऐसी जगह पर जो है आपको मिलती है बच्चों।
Yes
फ्यूचर भी जो है दिल्ली, बॉम्बे एंड बैंगलोर, इन सब रीजन से रिलेटेड जो है बच्चे सोचते हैं कि यहाँ जाके सेटल हो, तो yes very close to Delhi, तो अपॉर्चुनिटीज आपको डेफिनेटली यहाँ मिलेगी।
yes और सर जितने भी बड़ी कंपनीज हैं, चाहे हम मल्टीनेशनल और इंटरनेशनल कंपनीज की बात करें, तो इनके हेडक्वार्टर्स भी जनरली दिल्ली में और बैंगलोर में ही सिचुएटेड होते हैं।
हाँ,
तो जब आप इन यूनिवर्सिटी से और कॉलेजेस से पढ़ के निकलते हो और आपका प्लेसमेंट होता है तो आपको आना या तो दिल्ली पड़ता है, या तो फिर आपको बैंगलोर जाना पड़ता है, और या तो फिर आउट ऑफ इंडिया ही आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है।
करेक्ट करेक्ट Correct ma'am.
So next is the Central Institute, हाँ,
हाँ, this is the, uh, Assam Kokrajhar, uh, Central Institute of Technology, 53,251 पे क्लोज हुआ था यहाँ पर, uh, कंप्यूटर साइंस के लिए।
Yes. Next is the Ghani Khan Chaudhary Institute of Engineering and Technology, Malda West Bengal में ये सिचुएटेड है। अगर आप इसकी क्लोजिंग रैंक देखोगे तो बहुत ज़्यादा है, इवन आपका 1 लाख प्लस अगर रैंक है तो still you can apply in this government funded government funded college. 1,22,648 आपकी क्लोजिंग रैंक थी होम स्टेट के लिए। अदर स्टेट की अगर हम बात करें तो इसमें भी लगभग 49,000 के आसपास रैंक जो है वो एक्सेप्टेड थी 2023 में for the computer science department. Then next is the North Eastern.
Uh, yes, this is yes, North Eastern Regional Institute of Science and Technology, Arunachal Pradesh में 51,980, अगेन अ वेरी गुड ऑप्शन। अगर आपको कंप्यूटर साइंस ब्रांच लेनी है तो डेफिनेटली इसको आप टारगेट कर सकते हैं।
इसके बाद सर है छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंदा टेक्निकल यूनिवर्सिटी, भिलाई में ये आपकी सिचुएटेड है। क्लोजिंग रैंक अगर आप देखोगे तो 62,000 के आसपास आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है।
ओके,
देन ये कुछ कॉलेजेस ऐसे थे जो हमारे, अ, सजेशंस हैं आप सभी लोगों को। अगर आपकी 50,000 प्लस रैंक आई है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे गवर्नमेंट फंडेड कॉलेजेस हैं। अगर आपके माइंड में कोई कॉलेज ऐसा है जिसके बारे में हमने डिस्कशन नहीं करा बट आपको डिटेल्स चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल ना भूलें।
तो ये चीज़ बच्चों आप लोगों से अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट रहेगी। अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी पसंद के और भी कुछ चीज़ों में आपके लिए हेल्प करें, जैसे कि कोई बच्चा बोल सकता है सर मेरी जो है इच्छा इलेक्ट्रिकल के बारे में जानने की है, मैकेनिकल के बारे में जानने की है, yes we are there to help you guys. तो डेफिनेटली हमको अपनी ऐसे इंटरेस्ट और ऐसे चॉइसेस के बारे में जो है कमेंट सेक्शन में बताना। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि अगर आपकी रैंक पीछे है तो आपके दिमाग में चल रहा होता है कि सर क्या मुझे ड्रॉप ले लेना चाहिए, क्या मुझे रिपीट कर लेना चाहिए। अगर आप एक ऐसे एस्पिरेंट हो जो ट्वेल्थ पास कर चुके हैं एंड अभी कॉलेज ऑप्ट नहीं कर रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ हौज़ खास दिल्ली के अंदर जो है हमारा MENIIT इंस्टीट्यूट जो है ये प्रेजेंट है। IIT-JEE के जो है ड्रॉपर के जो बैचेस हैं, हम ड्रॉपर नहीं उन्हें टॉपर बच्चे बोलते हैं बिकॉज फ्यूचर जो है आपके लिए बहुत अच्छा है अगर आप मेहनत करें तो। So yes we are there, we are going to start this new batches of JEE repeaters in the month of May. You can join that too and just continue here.
Yes, because current dropper is actually a future topper.
या
So thank you very much. Goodbye, take care.
थैंक यू बच्चों।